हेलो गाईज आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं इंडियन एरफोर्स ग्रूप एक्स और वाई के जो एर्मेन की रेक्विट्मेंट है वह आज से स्टार्ट होने वाली है आज जिससे जो इसके आफेदन होंगे वह शुरू हो जाएंगे और इसकी पोस्ट नेम है वह एक्स और वाई ग्रूप है एक्स टेक्निकल और वाई नॉन टेक्निकल तो इसमें कुछ-कुछ जो चीज़े हैं वह नई शुरू होई है इनके बारे में आपको बताना चाहता हूं तो हाई गाइस श्ञांक और वाचिंग स्टेश चानल जोस्वान तो गैस सबसे प सब्सक्राइब कर लिजे शुरू करते हैं तो सबसे पहले जो इंपॉर्टन डेट है इसकी वह आज से स्टार्ट होने वाला 15 दिसमबर 2017 और लास जो लास डेट है इसकी एप्लिकेशन फिल करने की वह है 12 जैन 2018 और इसके जो सेलेक्शन टेस्ट है वह 10 और 11 मार्च 2018 को सब्सक्राइन टेस्ट है तो इसके लिए आपको इसकी चार्दिस देने पड़ेंगे जनरल ओविसी सब्सक्राइब के लिए 500 रुपी 500 रुपे जो है वह इसकी एप्लिकेशन फीज है एज लिमिट में काफी बदलाव किया गया है पहले जो इसकी डेट थी उसमें आइज जुलाई यह सेप्टेंबर के बीच में होता था लेकिन अब जो है वह स्टार्टिंग के एयर से मींस 13 जनवरी 1998 से लेकर जो कैंडिडेट है और 2 जनवरी 2002 इन दोनों डेटों के बीच में जिनके एज होती है वह इस फर्म को बढ़ सकते हैं और यह जो है वह ओनली अन्मेर प्रमिशन ले लेते हैं जो पोस्ट नेम है वह एरफोर्स एक्सवाइग ग्रूप है इंटेक वन 2019 नंबर पोस्ट नॉट सपेसिफाइड पेस के लोता है वह 14600 पर मेंथ डियूरिंग ट्रेनिंग ट्रेनिंग के द्वरान और उसके बाद आपकी फीस होगी वह 25,000 से बाव प्रमार्णी चाहिए और ओर टोटल परसंटेश होने चाहिए आपकी 15 फिर्टीं परसंट से अब उने चाहिए तो इसमें एक सबसे बात यह है कि पहले जो आप इस्टेट वाइज मैरीड बनती थी जिसमें जिन बच्चों की जब मार्व है वह स्टेट वाइज मैरीड बन य काफी इच्छा कर देहां फोड हो right-ディ governed लेते हैं ग्रूप वाई के लिए 10 प्लस Черफ ये बाये वाले By 연 आए बाय वाले वाई गुरूप को बड़ सकते हो एक्सुझे य ग्रीम को भर सकते हैं देख लेते हैं हाइट 152 cm से अबाव होने चाहिए मिनिमम चैस एक्स्पैंडेट जो होना से 5 cm होने चाहिए और मिनिमम वेट 55 kg से 55 kg होना चाहिए और मैक्सिमम हाइट के अक्वाडिंग होता है इसको अपलाए कैसे करने हुआ लागैं करने दो कंडिडिक को अपलाए करना चाहते हैं वो 15昨 2007 से लेकर टॉण 12 जनवेयर 2018 के पीच में शको अपलाए करना वर्णीह कि मैं तो कहूंगा आप स्टार्टिक में इसको अपलाए कर लिजी को लास्ट में जो इसकी साइट काफी बीजी हो जाती है तो काफी आपको दिक्कत होगी उसके जो मोड ऑफ सेलेक्शन है इस पर मैं एक स्पेशल वीडियो बनाऊंगा अपने एक्स्पीरियंस से जो आपके लोने काफी अच्छा कर दिया है कि आप लोगों को अच्छी सुझधाय प्रवाइट कर ली है और इस बाहर जो एक्जाम में इसका ओनलाइन होने वाला है 15% सब लोग बढ़ सकते हैं इसको डेट ऑफ बर्त के अकॉर्डिंग भी काफी छूट मिली है बच्चों को जिसके क और इसका इसके बच्चे सब्सक्राइब कर दीजए और इसका जुक्साम है मार्च में हो जाएगा तो गाइस आप लोगों के लिए प्रपेशन करने के लिए टाइम नहीं जल्दी से जल्दी इसकी प्रपेशन करना शुरू कर दिचिए और इसकी जो जो एकजाम के बाद तो प्रोसेस होती है उस पर मैं एक वीडियो बनाऊंगा जिससे आपको थोड़ा आइडिया लग जाएगा कि अगर आपने रुटरिन एक्जाम क्लियर करते है तो उसके बाद आपको किस-किस चीज की जरुरत पड़ेगी और अगर आपको ऐसे ही जॉप से लिटिए वीडिय बढ़ेगी और आपको भाबेगी बनापको किसा रहर दोसे हैं याजरु réalité WebsonCise